नमस्कार, बिग न्यूज़ बिग एनालिसिस में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं संतोष चौधरी और बीएनबी में आज जिस बड़ी खबर का पूरा विश्लेषण करेंगे वो बेहद महत्वपूर्ण है। वो इसलिए बेहद महत्वपूर्ण है कि हमारे और आपके वर्तमान और भविष्य से जुड़ी हुई है, क्योंकि देश भर में जी ट्वेंटी की जो बैठकें हैं वो लगातार चल रही हैं और अब जी ट्वेंटी की जो सबसे बड़ी बैठक होने वाली है देश की राजधानी दिल्ली में, उस पर सबकी निगाहें हैं, क्योंकि इस बैठक में जो जी ट्वेंटी से जुड़े जो बीस देश हैं वो उनके जो राष्ट्राध्यक्ष हैं वो जुड़ेंगे। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन समेत जो बीस बड़े देशों के राष्ट्राध्यक्ष हैं वो जुड़ेंगे और अलग-अलग विषयों पर चर्चा होगी। और इसीलिए लगातार पिछले कुछ महीनों से अगर देखा जाए तो देश भर के अलग-अलग शहरों में जी ट्वेंटी की बैठकें चल रही हैं। इस बैठक में एक मुद्दा जो है वो बेहद महत्वपूर्ण है और लगभग हर बैठक पे उस पर कहीं ना कहीं बात हुई है इन बीस देशों की, वो है पानी को, पानी को लेकर संरक्षण करने को लेकर, पर्यावरण को बचाने को लेकर और क्लाइमेट चेंज यानी कि जलवायु परिवर्तन को लेकर पूरे विश्व को एक साथ लाने को लेकर, क्योंकि बीस ये जो बड़े देश हैं ये बेहद महत्वपूर्ण देश है, इसलिए कि लगभग साठ प्रतिशत आबादी जो है इन्हीं बीस बड़े देशों में रहती है। लगभग पचास से साठ प्रतिशत अर्थव्यवस्था पर इन्हीं बीस देशों का पूरा प्रभुत्व है और इसीलिए ये कोशिश की जा रही है और ये कोशिश भारत की तरफ से हो रही है, हिंदुस्तान की तरफ से हो रही है, क्योंकि जो हिंदुस्तान है इस बार जी ट्वेंटी की अध्यक्षता कर रहा है और इसलिए बेहद महत्वपूर्ण है कि जी ट्वेंटी की जो बैठकों में जो पानी को लेकर, पानी को बचाने को लेकर, संरक्षण को लेकर, पर्यावरण को लेकर, जलवायु परिवर्तन को लेकर जो बात हुई, जो विषय जिन पर चर्चा हुई है, उसका आज हम विश्लेषण करेंगे। लेकिन इस समय की एक और बड़ी खबर आ रही है। इस समय की एक और बड़ी खबर यह है कि आज हिंदुस्तान के लिए एक और बड़ी उपलब्धि का दिन रहा है। एक बड़ी खबर आपके सामने आपकी स्क्रीन पे है कि इथेनॉल से चलने वाली विश्व में पहली कार आज लॉन्च कर दी गई है। भारत की बढ़ रही रफ्तार, लॉन्च हुई पहली इथेनॉल कार और ये विश्व में पहली कार है जो इथेनॉल से चलेगी। आज केंद्रीय परिवहन मंत्री नितिन गडकरी ने इसकी शुरुआत की। टोयोटा की hundred percent ethanol fuel based car आज लॉन्च कर दी गई है। तो ये एक हिंदुस्तान के लिए एक बड़ी उपलब्धि है, क्योंकि धीरे-धीरे हिंदुस्तान जो है लगातार पर्यावरण संरक्षण को लेकर सबसे अग्रणी भूमिका निभा रहा है पूरे विश्व में। यह कार दुनिया की पहली B S six stage second electrified flex fuel car होगी। तो इस समय की एक बड़ी खबर, पिछले साल हाइड्रोजन कार टोयोटा को लेकर लॉन्च किया गया था। टोयोटा ने हाइड्रोजन कार भी लॉन्च की थी। मकसद यही है कि पर्यावरण को बेहतर किया जाए, पानी के प्रदूषण को कम किया जाए, जैव ईंधन से पर्यावरण को लाभ और पेट्रोलियम इंपोर्ट शून्य करने का लक्ष्य, यानी कि अर्थव्यवस्था को भी मजबूती मिलेगी। अभी भारत का जो तेल इंपोर्ट है लगभग 16 लाख करोड़ से अधिक का है, जो कहीं ना कहीं अर्थव्यवस्था को प्रभावित करता है। विश्व की पहली इथेनॉल से चलने वाली कार जो हुई है लॉन्च हुई है और इसीलिए आप अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं, आप अपनी स्क्रीन पर उस कार को देख सकते हैं कि ये जो कार है आने वाले दिनों में आपके जो सड़कें हैं उन पर दौड़ेगी और ये आपके और हमारे भविष्य के लिए बेहद महत्वपूर्ण है। ये आप अपनी स्क्रीन पर वो कार देख सकते हैं जो लॉन्च की गई है। तो जी ट्वेंटी की बैठकों को लेकर लगातार चर्चा भी हो रही है और इसीलिए ये बेहद महत्वपूर्ण खबर है। और इस पर बात करने के हमारे साथ खास मेहमान हमारे साथ डॉक्टर हीरालाल जी हैं, सीनियर IAS हैं, IAS हैं, वरिष्ठ प्रशासनिक अधिकारी हैं। हीरालाल जी, आपका बहुत बहुत स्वागत। सबसे पहली प्रतिक्रिया आपकी मैं इसी पे लेना चाहूंगा कि आज हिंदुस्तान के लिए एक और बड़ी उपलब्धि का दिन रहा है कि इथेनॉल कार को लॉन्च किया गया है। क्या आपको लगता है इससे जो पानी प्रदूषण की समस्या है, प्रदूषण की, हवा प्रदूषण की समस्या है, उसमें कहीं ना कहीं कमी आएगी?
बिल्कुल आएगी। और देखिए इस दिशा में और भी प्रयास हो रहे हैं, जैसे ग्रीन हाइड्रोजन की पे जो है ये काम हो रहा है।
हम्म
तो ये जो इथेनॉल की आज उद्घाटन हुआ है, ये हम सभी लोगों के लिए एक माइलस्टोन है। और जब शुरुआती दौर में कोई चीज़ बनती है तो महंगी होती है, उसका कमर्शियल वैल्यू थोड़ा लोगों को अपील नहीं करता है, लेकिन धीरे धीरे जब इसका यूज बढ़ेगा और इसकी दाम घटेगा तो लोग इसको और यूज करेंगे।
हम्म बिल्कुल। हम्म
ठीक है,
बिल्कुल। क्या आपको लगता है कि जो पानी की पानी की समस्या है या पानी प्रदूषण की एक बड़ी समस्या और सड़कों पर पेट्रोल या डीजल से दौड़ती हुई जो गाड़ियां हैं उन वो एक बड़ी वजह बनती है पानी प्रदूषण को लेकर भी, हवा प्रदूषण को लेकर भी, उसकी तरफ ही बढ़ते हुए कदम और जी ट्वेंटी की बैठकों में भी पानी है, पर्यावरण है और क्लाइमेट चेंज को लेकर लगातार चर्चा हो रही है।
बिल्कुल। देखिए मेरा ये मानना है कि जो ट्रांसपोर्ट है इसके मोड को भी चेंज करने की ज़रूरत है। जैसे पहले हम लोग क्या चलते, पैदल चलते थे या साइकिल से चलते थे, लेकिन हम लोगों ने इसको छोड़ा और साइकिल की जगह पे हम मोटरसाइकिल का यूज करते हैं।
जरूरत है।
और अगर आप पैदल चलते हैं या साइकिल से चलते हैं तो इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। एक बार मैं स्टडी कर रहा था तो साइकिल जो छोटी दूरी है, दो किलोमीटर, तीन किलोमीटर, पाँच किलोमीटर तक हमें इसको साइकिल से चलना चाहिए।
जी।
इसको छः सेक्टर के 106 फायदे मैंने एक अध्ययन में देखा।
हम्म
तो मेरा एक सुझाव है कि ये जो प्रयास हो रहा है ये तो बहुत अच्छा प्रयास है, कुछ एडिशनल, कुछ वैल्यू एडिशन भी होना चाहिए। हमें पुनः साइकिल यात्रा या पैदल यात्रा जो छोटी दूरी है उधर भी जाना चाहिए।
बिल्कुल, पैसा परिवहन हो जो पर्यावरण हितैषी हो और लगातार ये प्रयास भी किए जा रहे हैं। लेकिन कुछ रिपोर्ट भी देखते हैं, उस कोशिश करते हैं। यूनिस यूनिसेफ ने एक रिपोर्ट जारी की है, क्योंकि वो यूनिसेफ की जो रिपोर्ट है वो चिंता बढ़ा रही है पूरे विश्व की। यूनिसेफ की रिपोर्ट आपकी स्क्रीन पर एक बार समझने और देखने की कोशिश करते हैं कि पानी का संकट, यूनिसेफ की जो रिपोर्ट है, यूनिसेफ कहता है कि हर साल चार अरब लोग कम पानी का सामना करते हैं। 2025 तक स्थिति और भी खराब हो सकती है।
2030 तक 700 मिलियन लोग पानी से विस्थापित की आशंका है। 2050 तक भारत के कई हिस्सों में पानी की कमी होगी और ऐसे भी जब गर्मी आती है तो हम देखते हैं कि पानी का संकट लगातार बढ़ता जाता है और इसीलिए जी ट्वेंटी की बैठकों में लगातार इस बात का इस बात की चर्चा की जा रही है कि जब आ, पानी को लेकर पानी को कैसे बचाया जाए और इस समय ये बारिश का मौसम है तो ये सबसे बेहतरीन दिन है कि पानी बारिश का जो पानी है, जो वर्षा जल है, उसको संरक्षित किया जाए। हीरालाल जी, क्या आपको लगता है कि ये एक बड़ा बेहतरीन मौका होता है, जैसे अमृत सरोवर की, की इसके योजना के तहत लगातार तालाबों का निर्माण किया गया है, क्योंकि बारिश के पानी को संरक्षण करके भी हम ग्राउंड वाटर को बढ़ा सकते हैं।
बिल्कुल, देखिए हमें हर व्यक्ति को जीने के लिए जल जंगल जमीन चाहिए, उसमें जल की बात आप कर रहे हैं तो जल में हमें हर व्यक्ति को जो समझदार है उसको ये सोचना चाहिए कि पूरे वर्ष जितना पानी हम कंज्यूम करेंगे, यूज करेंगे, उतना पानी बरसात के चार महीने में हमें बचाना चाहिए।
बचाना है।
चाहे वो आप तालाब में संरक्षित कर लें, चाहे आप उसको धरती में ले जा कर के संरक्षित कर लें। अब धरती में ले जाके संरक्षित करने के भी बहुत सारे आसान तरीके हैं, लेकिन लोगों को पता नहीं है। जैसे आप अपने घर में अगर एक मीटर गहरा, एक मीटर चौड़ा, एक मीटर लंबा गड्ढा खोल दें, खोद दें तो उसमें बरसात का पानी आता रहेगा, इकट्ठा होता रहेगा, धरती में जाता रहेगा और वही पानी जब बरसात खत्म हो जाए तो आप पीते रहेंगे। इसमें बहुत बहुत कोई कास्ट नहीं है, लेकिन लोगों को इस दिशा में समझाना है और समझा के करवाना है। ऐसा मैंने जनपद बांदा में बतौर जिलाधिकारी मैंने ये काम किया, लोगों की समझ पैदा हुई और लोगों ने ये काम किया तो संकट दूर हुआ।
जी, संकट दूर हुआ। धीरे धीरे प्रयास करने की जरूरत है और इसीलिए एक बड़े वैश्विक मंच पर जी ट्वेंटी की बैठकों में पानी, पर्यावरण और जलवायु परिवर्तन को लेकर इन 20 देशों को एक मंच पर एक तरफ आगे बढ़ाने की कोशिश की जा रही कि ये कुछ तीन बड़ी समस्याएं हैं, पानी संरक्षण को लेकर, पर्यावरण बचाने को लेकर और जलवायु परिवर्तन को लेकर। जी ट्वेंटी में पानी और पर्यावरण को लेकर भूमि क्षरण को रोकना, पानी संरक्षण, ये ऐसे मुद्दे जिन पर लगातार बात हो रही, चर्चा हो रही है और कई देशों को इसमें आगे आने की, आगे आने, लाने का प्रयास भी किया जा रहा है, क्योंकि हिंदुस्तान इस बार जी ट्वेंटी की अध्यक्षता कर रहा है, इकोसिस्टम को मजबूत करना और इसीलिए लगातार। और अगर बात की जाए आ, आगे बढ़ने की तो हिंदुस्तान जो रहा है कार्बन उत्सर्जन में सबसे अग्रणी देशों में एक रहा है। जलवायु संकट से निपटने की प्रतिबद्धता को लेकर भी जी ट्वेंटी के सम्मेलन में लगातार बैठक की जा रही है। एक माहौल बनाया जा रहा है कि आने वाली, आने वाले समय में इन समस्याओं से, चाहे जल क्लाइमेट चेंज की बात हो, चाहे पानी संरक्षण की बात हो या हवा प्रदूषण की बात हो, पॉल्यूशन को कम करने की बात हो, जैव विविधता को बढ़ाने की बात हो, ये कई ऐसे बड़े मुद्दे हैं जिस पर 20 देश एक मंच पर है। और इसलिए ये 20 देश इसलिए भी महत्वपूर्ण है कि ये 20 देश में जितनी आबादी है, लगभग विश्व की 70 प्रतिशत आबादी इन्हीं 20 देशों में रहती है। लगभग 60 प्रतिशत अर्थव्यवस्था पूरे विश्व की इन्हीं ये यही ये जो बड़े 20 देश हैं ये होल्ड करते हैं, प्रतिनिधित्व करते हैं, आधिपत्य है इनका। और इसीलिए ये जो बड़ी समस्या है, वो चाहे आतंकवाद हो, चाहे जलवायु परिवर्तन हो, चाहे पानी की समस्या हो, इन पर एक माहौल बनाया जा रहा है ताकि आने वाले समय पे इस पर काम किया जा सके। हीरालाल जी, क्या आपको लगता है जब हम शहरीकरण की बात करते हैं, क्योंकि बेतरतीब शहरीकरण भी एक बड़ी समस्या बनता जा रहा है, ग्राउंड वाटर को भी कम कर रहा है, प्रदूषण को भी बढ़ा रहा है, क्या अगर नगर निगम की बात करें या फिर दूसरे जो निगम उनकी बात करें, घर निर्माण को लेकर रेन वाटर हार्वेस्टिंग अगर उसमें पहले ही कह दिया जाए कि वही लोग घर बनवा सकते हैं जो पानी को संरक्षित करने के लिए कुछ ना कुछ प्रयास करें।
बिल्कुल, रेन हार्वेस्टिंग का जो ये कॉन्सेप्ट है शहर के लिए बहुत ही उपयोगी है, क्योंकि हम लोगों के छतों का जो पानी है वो बह के इधर उधर चला जाता है, और अगर हम रेन हार्वेस्टिंग का जो बहुत सरल और बहुत सस्ता और बहुत आसान तरीका है अगर उसको अपना करके हर छत का पानी हम लोग ज़मीन के अंदर ले जाएं और उसको संरक्षित कर लें, तो गर्मी में ये जो संकट है बहुत आसानी से इससे छुटकारा पा सकते हैं।
बिल्कुल।
लेकिन क्योंकि उसमें जब घर बनवाते हैं तो रेन हार्वेस्टिंग में ट्यूबवेल कराना पड़ता है, उसकी व्यवस्था बनानी, थोड़ा कास्ट बढ़ता है। उस कास्ट को बचाने के लिए हम लोग अपने पैर में कुल्हाड़ी मार रहे हैं पर्यावरण का नुकसान करके, जो कि नहीं करना चाहिए।
नुकसान।
इस दिशा में लोगों को सेंसिटाइज करने की, लोगों को इसके महत्व को समझा करके और उनको बोध कराने की जरूरत है। जहां मेरा व्यक्तिगत ये मानना है कि हम उतना काम नहीं कर पा रहे हैं जितना होना चाहिए।
होने की जरूरत है। और राजस्थान जैसे राज्यों को देखें तो वहां पर पहले ये प्रथा थी भी कि बड़े बड़े तालाब या छोटे छोटे जो कुएं हैं घर के आसपास या घर के नीचे ही बनाए जाते थे ताकि बारिश का जो पानी है संरक्षित किया जा सके, क्योंकि राजस्थान हम जानते हैं कि पानी की समस्या से हमेशा जूझता रहा है। लेकिन अब यह समय आ गया है कि जो ग्रामीण पद्धति है उसी की तरफ वापस जाना होगा। जैसे कि डॉक्टर हीरालाल जी कह रहे हैं कि साइकिल प्रथा को बढ़ाना होगा। अगर एक किलोमीटर दो किलोमीटर आसपास जाकर आपका कोई काम है तो आप साइकिल से जा सकते हैं, पैदल जा सकते हैं, यानी कि जितना आप पेट्रोल कम यूज करेंगे। आप जी ट्वेंटी कार्बन उत्सर्जन को कम करने के प्रयासों की बात करें तो आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि पांच देश जो हैं उन्होंने प्रतिबद्धता जताई है। Australia, France, Germany, Japan, Britain, ये कुछ पांच ऐसे बड़े देश हैं जो कार्बन उत्सर्जन को कम करने के प्रयास को लेकर इन्होंने प्रतिबद्धता जताई। हालांकि हिंदुस्तान ने एक बड़ा लक्ष्य रखा है 2070 तक जीरो कार्बन उत्सर्जन, यानी कि कार्बन उत्सर्जन में हिंदुस्तान जो है अपने आप को बिल्कुल अंक उस पर कमी लाने वाला है। 2070 का एक बड़ा लक्ष्य, इसके साथ साथ 2030 का भी एक लक्ष्य है कि 45 प्रतिशत उसमें कटौती की जाएगी। हीरालाल जी, क्या आपको लगता है जब हम पानी बचाने को लेकर करते हैं, जैसे आप अवेयरनेस की बात करें, जागरूकता की बात करें, देखा जा रहा है कि लगातार बढ़ता शहरीकरण, बेतरतीब शहरीकरण और जो प्राकृतिक जल स्रोत हैं वो भी धीरे धीरे सिमटते जा रहे हैं। क्या आपको लगता है उनको दोबारा जीवित करने की जरूरत है? अमृत सरोवर जैसी योजना चल रही है और तालाबों का निर्माण हो रहा है, लेकिन जो पुराने तालाब हैं, पुराने जो पोखर हैं, उनको भी जीवित करने की जरूरत है।
बिल्कुल, जो पुराने हमारे वाटर बॉडीज हैं उनको रिवाइव करने की ज़रूरत है और जो वाटर बॉडीज हैं उसको बचाने की ज़रूरत है इस अतिक्रमण से या किसी तरह से उसमें डिसिल्टिंग करने की ज़रूरत है जिससे वाटर कैरिंग कैपेसिटी बढ़े।
अतिक्रमण से।
मेरा एक दूसरा भी ये कहना है कि जल और जंगल एक दूसरे के पूरक हैं। जहाँ जल होता है वहीं जंगल होता है और जहाँ जंगल होता है वहीं जल होता है। अगर हम शहरों की हरियाली बढ़ा दें, अब बात ये आती है कि हरियाली बढ़ाने के लिए ज़मीन चाहिए, नहीं, अगर शहर में हरियाली करने के लिए पौधा लगाने के लिए ज़मीन नहीं है तो उसका एक अल्टरनेटिव उपाय ये है कि हम लोग अपने जो है क्लस्टर में मतलब पॉट में पौधे लगा करके उसकी भरपाई कुछ हिस्सा सीमा तक कर सकते हैं और करना चाहिए।
बिल्कुल। जो छत बाग, हम्म बिल्कुल, जो छोटे छोटे प्रयास किए जा सकते हैं, जो छत छत की बागवानी के बारे में बात की जाती है या आपके आप आसपास जो जगह है वहां पर भी आप वृक्षारोपण कर सकते हैं। इसके साथ साथ ये भी देख लगते हैं कि कार्बन उत्सर्जन कम करने को लेकर हिंदुस्तान की जो प्रतिबद्धता है वो किस क्या है, क्या कुछ कहती है। पर्यावरण संरक्षण को लेकर भारत के प्रयासों की बात करें तो मिशन हाइड्रोजन के माध्यम से भारत ने इसकी तरफ एक बड़ा कदम उठाया है। पर्यावरण संरक्षण की, की इसमें जुड़ता है क्लाइमेट चेंज यानी कि जलवायु परिवर्तन जैसे जो मुद्दे हैं, नेचुरल फार्मिंग की तरफ भी हिंदुस्तान जो है तेजी से बढ़ रहा है। अलग अलग राज्यों को प्रोत्साहित किया जा रहा है। हालांकि जो एग्रीकल्चर है, जो कृषि है, वो राज्य सरकार का विषय, लेकिन फिर भी प्रोत्साहित किया जा रहा है। ग्रीन फ्यूचर ग्रीन इकोनॉमी, प्रधानमंत्री मोदी ने ये एक मंत्र दिया था कि आने वाला समय जो है ये स्वच्छ ऊर्जा से जुड़ा है, नेचुरल फार्मिंग से जुड़ा है। अमृत धरोहर योजना के माध्यम से भी लगातार बदलाव किए जा रहे हैं, नए तालाबों का निर्माण भी किया जा रहा है और इसका मकसद यही है कि पानी के सर पानी को संरक्षित किया जा सके। क्लाइमेट चेंज में ये छोटे छोटे कदम है, जलवायु परिवर्तन जैसी जो वैश्विक समस्या है, सभी देश बात तो करते हैं लेकिन इस पर कोई आगे नहीं आना चाहता। और खासतौर से जो विकसित राष्ट्र हैं उनकी अगर उनको देखें तो वो बहुत पीछे हैं कार्बन उत्सर्जन को लेकर, क्लाइमेट चेंज पर काम करने को लेकर। लेकिन हिंदुस्तान ने कॉप 26 जैसे बड़े सम्मेलन में जो प्रतिबद्धता जताई थी, यूनो में पीएम ने जो प्रतिबद्धता जताई थी, उस पर लगातार सरकार जो है काम कर रही है। लाइफ यानी कि लाइफ स्टाइल फॉर एनवायरनमेंट, ये पीएम ने एक मंत्र दिया था जिसके माध्यम से लोगों को भी पर्यावरण को संरक्षित करने में एक उसमें सहभागिता रहे, उनकी भी बड़ी भूमिका, क्योंकि सिर्फ अकेले सरकार काम नहीं कर सकती, इसमें लोगों की जागरूकता बेहद जरूरी है। डॉक्टर हीरालाल जी, कैसे देखते हैं, क्या आपको लगता है कि लोगों को अगर अवेयर किया जाए, अगर जैसे हमने देखा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने स्वच्छता मिशन की शुरुआत की, अब लोगों में लगातार उसको लेकर वो प्रोत्साहन खुद ही हो रहा है, खुद ही लोग अपने आसपास स्वच्छता का माहौल रखना चाहते हैं, क्या ऐसे ही प्रयास पानी को बचाने को लेकर, जलवायु परिवर्तन को लेकर, पर्यावरण को लेकर भी करने की जरूरत है?
बिल्कुल, देखिए ये जो हमने बताया ना कि जो आप बात कर रहे हैं जल जंगल जमीन है, जमीन को बचाना है, जंगल को बचाना है और जल को बचाना है, और यही तीनों हमें जिंदा रखते हैं, यही हमारी लाइफ लाइन है।
हम्म
तो इसमें एक सोच ये बदलने की ज़रूरत है कि जैसे जल, जंगल और ज़मीन है, इसको हमें स्वयं बचाना है। हमारे लिए जल जंगल का बचाव कोई दूसरा नहीं करेगा। अभी हमें सोचते हैं कि जो हमें अच्छा हवा चाहिए, अच्छा इन्वायरमेंट चाहिए, अच्छा वातावरण चाहिए, तो कोई दूसरा बगीचा बना के दे दे, कोई दूसरा पौधा लगा के दे दे, पानी की व्यवस्था कोई दूसरा कर दे। हम ना करें, हम ना करें, स्वयं नहीं सोचते हैं। इस सोच को बदलने की ज़रूरत है और इसका प्रयोग हमने किया है एक जनपद में, और सोच बदल के ही इस समस्या का समाधान हम आसानी से बिना लागत के कर सकते हैं। और ये आम जनता की समस्या है और जब तक आम जनता की सहभागिता इसमें नहीं होगी, इस समस्या का समाधान हम जिस तरह से चाहते हैं उस तरह से प्राप्त नहीं हो पाएगा।
बिल्कुल। नहीं हो सकता। बिल्कुल आम जनता को आम सहभागिता बेहद जरूरी है। लेकिन पिछले नौ सालों की अगर बात करें तो सरकार ने क्या कुछ प्रयास किए, खासतौर से वाटर को लेकर, पानी की प्रगति को लेकर, पानी में प्रगति को लेकर आप वो देख सकते हैं। इसके साथ साथ ये भी देखते हैं कि पर्यावरण जलवायु परिवर्तन भारत के लक्ष्य क्या है। 2030 तक 45% कार्बन उत्सर्जन को कम करना ये हिंदुस्तान का लक्ष्य है। 2070 तक जीरो कार्बन उत्सर्जन, उत्सर्जन का लक्ष्य ये हिंदुस्तान का लक्ष्य है। 2030 तक 50% बिजली जो है स्वच्छ ऊर्जा में हासिल करनी है। ये जो लक्ष्य हैं ये छोटे-छोटे लक्ष्यों के माध्यम से अतिरिक्त पेड़ लगाकर लगभग 2.5 से 3 लाख टन कार्बन को सोखेगा अतिरिक्त पेड़ लगाकर पेड़ लगाया जाए। और इसीलिए उत्तर प्रदेश की सरकार या लगातार दूसरे राज्यों की सरकार भी एक लक्ष्य, एक अभियान के साथ चलती है कि इतने करोड़ पेड़ लगाना है। मकसद यही है कि लगातार हिंदुस्तान को हरित हिंदुस्तान बनाना है, उत्तर प्रदेश को हरित प्रदेश बनाने की तरफ, क्योंकि ये छोटे-छोटे प्रयास ही जलवायु परिवर्तन जैसी जो समस्या को वो कम करते हैं। हीरालाल जी, कैसे देखते हैं कि अगर उत्तर प्रदेश की बात करें तो उत्तर प्रदेश लगभग हर साल बारिश से पहले एक बड़े लक्ष्य के साथ वृक्षारोपण करती है, पौधरोपण करती है। क्या ये जो छोटे-छोटे प्रयास है यही आने वाले दिनों में एक बड़ा परिणाम साबित होगा?
बिल्कुल, देखिए पेड़ लगाने का जो वृक्षारोपण का अभियान है वो हर जिले में जिलाधिकारी की अध्यक्षता में एक कमेटी बनी हुई है और डीएफओ उसके सेक्रेटरी और सारे विभागों को लक्ष्य देके हम लोग लगवाते हैं। लेकिन इसमें मेरा जो एक व्यक्तिगत अनुभव हो उसको मैं शेयर करना चाहूँगा। पेड़ लगाना एक बात है और पेड़ को जिंदा रखना उससे भी महत्वपूर्ण बात है।
बिल्कुल।
तो मैंने बांदा जिले में ये प्रयोग किया कि पेड़ लगाओ की जगह हमने पेड़ जियाओ अभियान चलाया, क्योंकि पेड़ जियाओ ही महत्वपूर्ण है और उसमें पेड़ लगाओ लग, है, इनबिल्ट है। पेड़ लगाओगे तभी पेड़ जियाओगे। और पेड़ जियाओ अभियान के हमने बहुत सारे इनोवेशन किए और वो बहुत कामयाब हुआ और लोगों को पसंद भी आया। तो पेड़ लगाओ का जो ये अभियान हर साल चलता है, इसको कामयाब बनाने के लिए और इसको और अच्छा करने के लिए इसमें इनोवेशन की और स्टार्टअप की ज़रूरत है कि कैसे जो पेड़ लगाया गया है उसको जिंदा रखा जाए और जिंदा रख के उसको उसके अनुसार उसको ग्रोथ मिले।
इस पर हमें सोचने की ज़रूरत है और करने की ज़रूरत है।
सोच, क्या आपको लगता है इसमें जब पेड़ जियाओ की आप बात करते हैं, पेड़ को बचाने की बात करते हैं, तो क्या आपको लगता है इसमें एनजीओ की भूमिका को बढ़ाने की जरूरत है, युवाओं की भूमिका बढ़ाने बढ़ाने की जरूरत है, या फिर जो ग्राम प्रधान है उनको इस जिम्मेदारी दे दी, दे दी जाए कि आप ये इतने पेड़ आप आपने लगाए तो उनको बढ़ाने या बचाने की भी जिम्मेदारी आपकी?
देखिए, इसमें सबकी जिम्मेदारी, सबको जिम्मेदारी देनी होगी, चाहे वो युवा हो, चाहे वो एनजीओ हो, चाहे वो इस सभी सेक्टर, क्योंकि एक ऐसा क्षेत्र है, हम लोग ऑक्सीजन चाहिए, ऑक्सीजन की फैक्ट्री क्या है, पेड़ है। तो हम सभी को सोते जागते ऑक्सीजन चाहिए, और ऑक्सीजन कहाँ से मिलता है, पेड़ से। ऑक्सीजन की फैक्ट्री पेड़ है। तो ये अनुभव और ये एहसास हर व्यक्ति को होना चाहिए, और जहाँ हो और जैसे हो पेड़ लगाना चाहिए। ज़मीन नहीं है तो हम जो है छोटे-छोटे पॉट में लगाएंगे, कनस्टर में लगाएंगे, उसके बहुत सारे तरीके हैं। लेकिन वो सोच, आप लोग देखे होंगे शहरों में और गांव में भी कुछ लोग पेड़ के इतने शौकीन होते हैं कि पूरा पेड़ से घर सजा के रखते हैं।
बिल्कुल
ऐसे शौकीन हर व्यक्ति को होना चाहिए, तभी हम इसमें जो कामयाबी चाह रहे हैं मिल पाएगा।
बिल्कुल, अगर आपको अपना भविष्य बेहतर करना है, आप आने वाली जो पीढ़ी है उसको अगर कुछ उपहार के रूप में देना चाहते हैं तो जो हरा भरा पर्यावरण है वो सबसे बड़ा उपहार होगा अपने आने वाली पीढ़ी को देने के लिए। एक बार इथेनॉल से जुड़ी वो जो कार लॉन्च हुई है उसका उसको वो एक बार फिर से दिखा देते हैं कि ये आने वाले दिनों में बड़ा रिवॉल्यूशन लेके आएगी, खासतौर से पेट्रोलियम के क्षेत्र में, क्योंकि 16 लाख करोड़ का इंपोर्ट जो है वो हिंदुस्तान सरकार को सहना पड़ता है और अर्थव्यवस्था में इसका काफी प्रभाव पड़ता है। लेकिन ये जो कार इथेनॉल की लॉन्च की गई, आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, आने वाले दिनों में जब सड़कों पर दौड़ेगी तो हमारे और आपके भविष्य के लिए, यानी कि जो प्रदूषण रहित समाज की कल्पना की जाती है, जो प्रदूषण रहित देश की कल्पना की जाती है, उसमें एक बड़ा योगदान होगा। और इसके साथ साथ इसका कहीं ना कहीं प्रभाव एग्रीकल्चर सेक्टर पर भी लगातार पड़ेगा। तो आप देख सकते हैं कि लगातार सरकार के छोटे-छोटे जो प्रयास हैं पर्यावरण को बेहतर करने के लिए वो किए जा रहे हैं। इसीलिए जी ट्वेंटी जैसे जो बड़ी बैठकों में है उसमें पानी, पर्यावरण और जलवायु परिवर्तन, ये तीन बड़े मुद्दे रहे हैं। और इसीलिए पिछले 9 सालों में सरकार ने भी कई प्रयास किए। आप देख सकते हैं कि वाटर मेट्रो रेल सेवा की शुरुआत हुई है, गंगा विलास क्रूज सेवा की शुरुआत, यानी कि पानी अगर आर्थिक तरक्की देगा, अगर पानी से पैसा उत्पन्न होगा, पैसा कमाया जा सकता है, तो लोगों का लगाव जो भी है पानी को बचाने में लगेगा। जो छोटी मोटी जो नदियां हैं उनको ब-, ब-, बचाने में भी लगेगा। लास्ट कमेंट हीरालाल जी, 30 सेकंड, ये जो छोटे छोटे प्रयास है आपको, छोटी बड़ी नदियों पर क्रूज सेवा बढ़ा, बढ़ा दी गई, क्या आपको लगता है अगर पानी से ही पैसा आने लगेगा तो लोगों का लगाव भी बढ़ेगा?
बिल्कुल, पानी केवल पीने और नहाने और धोने का ही साधन नहीं है, पानी के हजारों यूज हैं और पानी हमें कई तरह से फायदा बना पहुंचाता है।
और पानी से हमारी इनकम बढ़ती है, ये लोगों को एहसास करना है और बताना है।
बिल्कुल बताना होगा कि पानी से प्रगति के रास्ते भी खुलते हैं, इसीलिए जी ट्वेंटी जैसी बड़ी बैठकों पर पानी, पर्यावरण, जलवायु परिवर्तन जैसे मुद्दों पर लगातार चर्चा हो रही है और पूरे विश्व को एक मंच पर लाने की कोशिश की जा रही है। डॉक्टर हीरालाल जी, आपने समय निकाला, इसके लिए बहुत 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 शुक्रिया। तो बिग न्यूज़ बिग एनालिसिस आज हमने बात की जी ट्वेंटी को लेकर, लेकिन कल फिर इसी समय किसी अच्छे विषय के साथ आपके सामने पेश होंगे। तब तक के लिए नमस्कार।